प्रकृति ने हमें हर मौसम के अनुसार खाने पीने के लिए बहुत सी चीज़ें दी है और हर सीज़न के अकॉर्डिंगली अगर हम हमारी डाइट में उनको शामिल करें तो हमारी जनरल हेल्थ अच्छी रहेगी। वहीं बहुत सी बीमारियों से भी उस सीज़न में जो होती है उनसे हम बच सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बेल। जी हाँ, बेल जिसका हम जूस भी पीते हैं और इसका शरबत बनाकर भी पीते हैं। आयुर्वेद के अंदर इसमें बहुत सी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज है, इसलिए इसको बहुत सी मेडिसिन्स में यूज़ किया जाता है। वहीं होम्योपैथी के अंदर भी इससे एक मेडिसिन बनती है, ईगल मार्मोलोस नाम से मेडिसिन बनती है। और बेल हम लोग जानते हैं कि ये बाहर से जो होता है एकदम सख्त है, कठोर है और अंदर से बिल्कुल ये सॉफ्ट और मुलायम इसका जो है आप कह सकते हैं जो इसका गुदा होता है वो होता है। तो बेल जिस तरह से बाहर से हार्ड है और अंदर से सॉफ्ट है, ठीक इसी तरह से अगर आप इसका जूस लेते हैं, इसका शरबत बना के लेते हैं तो ये आपके शरीर को बाहर से कठोर बनाता है, मजबूत बनाता है, आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। वहीं आपके जो इंटरनल ऑर्गन्स है उनको प्रोटेक्शन देता है, आपके जो अंदरूनी सारे हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं उनको स्ट्रेंथ देता है। बेल की हम बात करें तो जो बेल का शरबत होता है इसकी तासीर ठंडी होती है और ठंडी तासीर होने के कारण ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा फायदेमंद करता है। ये आपको गर्मी में आपके शरीर को ठंडक देता है और लू से बचाता है। बेल के जूस में बहुत से पोषक तत्व होते हैं। ये आपके लिए एज ए डिटॉक्स ड्रिंक काम करता है। इसमें 61% पानी होता है, इसलिए आपको गर्मियों में डिहाइड्रेट होने से बचाता है। इसके अंदर फाइबर्स होते हैं, vitamin B one, B two, vitamin C, proteins, carbohydrates, calcium, potassium, iron, कई तरह के amino acids, alkaloids, flavonoids, tannin पाया जाता है और इसमें फैट बहुत कम मात्रा में होता है। बेल के जूस के अंदर एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती है, एंटी बैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती है। लगभग एक गिलास जूस जिसको हम कहते हैं 250 ml, अगर हम बेल की बात करें तो इसके अंदर 140 टू 150 कैलोरीज होती है। फ्रेंड्स, मैं doctor Rawat Choudhary, Yash homeopathic centre Jodhpur से आज के वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से बेल के जूस को लिया जाए, किस तरह से बेल के जूस को बनाया जाए और वो कौन से लोग हैं जिनको बेल का जूस सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि उनके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। हम लोग बात करते हैं सबसे पहले बेल के जूस से होने वाले फायदों के बारे में। हमने बात की कि इसके अंदर 61% पानी होता है, इसकी तासीर ठंडी होती है, इसलिए आपको इसको गर्मी के मौसम में जरूर लेना चाहिए क्योंकि आपके शरीर को ठंडक रखेगा और आपको लू से बचाएगा। नेक्स्ट हम बेल के फायदों की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो इसका फायदा देखा गया है वो है आपका डाइजेस्टिव सिस्टम। ये आपके पाचन तंत्र को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है और स्टडीज़ कहती है कि अगर आप सुबह खाली पेट बेल का जूस पीते हैं तो ये आपके पेट को साफ करता है, आपके आंतों में चिपके मल को निकालता है, आपकी कब्ज दूर करता है। इसमें मौजूद एंजाइम होते हैं जो आपके पाचन तंत्र को मजबूत करते हैं। ये आपको गैस, ब्लॉटिंग, पेट फूलना दूर करता है, पेट से संबंधित समस्याओं को दूर करता है। इसमें फाइबर्स होते हैं जो आपके खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करते हैं, पेट की बीमारियों से छुटकारा दिलाते हैं। ये आपकी एसिडिटी कम करता है और पेप्टिक अल्सर में भी आपका फायदा करता है। इसकी तासीर ठंडी है, आपकी आंतें अच्छी तरह से साफ होती है, आपका कब्ज दूर होता है। इसलिए वो लोग जिनको बार बार मुंह में छाले बन जाते हैं पेट की बीमारियों से, उनको भी बेल का जूस लेना चाहिए, आपके मुंह के छालों को ठीक करने में मदद करता है।
नेक्स्ट हम बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम का एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है लीवर, और आप जानते हैं कि अगर आपका लीवर फिट है तो आपकी हेल्थ भी फिट होने वाली है। ये आपके लीवर के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि आपके लीवर को मजबूत करता है, ये आपके लीवर को डिटॉक्स करता है, आपके लीवर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालता है, लीवर को ताकत देता है, जिससे डाइजेशन इंप्रूव होता है और आपको पीलिया में भी मदद करता है। नेक्स्ट हम इसके फायदे की बात करें तो आज के समय में हर कोई मोटापे या ओबेसिटी से परेशान है। अगर आप बेल का जूस सुबह सुबह लेते हैं तो आपको वेट लूज करने में मदद करता है क्योंकि ये फाइबर्स का बहुत अच्छा सोर्स है, जिससे आपका डाइजेशन स्ट्रॉन्ग होता है, आपकी बॉडी से एक्स्ट्रा फैट कम होता है, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम है जो आपको वजन कम करने में मदद करता है। हमने बात की कि जो बेल का जूस है इसके अंदर 61% वाटर होता है, इसलिए शरीर की में पानी की कमी को दूर करता है, जिससे गर्मी में डिहाइड्रेशन होने से आपको बचाता है और लू से भी बचाता है। फ्रेंड्स, बेल का जूस विटामिन सी का बहुत अच्छा सोर्स है और आप जानते हैं कि विटामिन सी हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में मदद करता है, तो ये आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, जिससे आप बार-बार बीमार होने से बचते हैं। डायबिटीज़ या शुगर की बीमारी आज के समय में अगेन एक बहुत कॉमन बीमारी हो गई है। स्टडीज़ कहती है कि अगर आप बेल के जूस को सुबह सुबह लेते हैं तो आपके ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करने में मदद करता है, ये इंसुलिन प्रोड्यूस करने में मदद करता है क्योंकि इसके अंदर डाइटरी फाइबर होते हैं जो आपके ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। लेकिन ये ध्यान रखें कि अगर आप डायबिटिक हैं और फिर बेल का जूस ले रहे हैं तो जब आप जूस बनाएं तो उसके अंदर चीनी नहीं मिलाएं, आप इसको डायरेक्ट लें। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं हार्ट की बात, दिल की बीमारियां। स्टडीज कहती है कि बेल का जूस आप लेते हैं तो इसके अंदर पोटासियम होता है जो आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो दिल को साफ करने में मदद करते हैं, आपको हार्ट से संबंधित बीमारियों से बचाते हैं और ये आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने में मदद करते हैं। हर कोई चाहता है उनकी स्किन साफ सुथरी दिखे, उनकी स्किन ग्लो करती रहे, उनके फेस पे कोई पिंपल्स, स्केर्स, दाग धब्बे नहीं दिखे। अगर आप भी ऐसा ही सोच रहे हैं तो आप बेल के जूस को अपनी डाइट में जरूर शामिल करें क्योंकि बेल का juice as a blood purifier काम करता है। ये आपके ब्लड को डिटॉक्स करता है, ब्लड से सारे वेस्ट मटेरियल, टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है, जिससे आपकी स्किन ग्लो करती है और स्किन से संबंधित बीमारियों में आपकी मदद करता है। फ्रेंड्स, महिलाओं के लिए, फीमेल्स की हम बात करें तो बेल का जूस फीमेल्स के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद देखा गया क्योंकि वो महिलाएं जो बच्चों को ब्रेस्ट फीड करा रही है ये उनके लिए बहुत फायदेमंद है। ये मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स प्रॉपर्टीज होती है, इसलिए इसको रेगुलर लेने से फीमेल्स के अंदर ब्रेस्ट कैंसर से बचने में भी मदद होती है। ये आपकी बोन्स हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें कैल्शियम है और फॉस्फोरस है जो आपकी बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखता है। बेल के जूस के अंदर कैल्शियम होता है, इसलिए आपकी बोन्स को हेल्दी रखता है, आपकी दांतों को मजबूत बनाता है और विद एज आपकी बॉडी के अंदर जो ऑस्टियोपोरोसिस होने लगता है, जिसमें हम देखते हैं कि हड्डियां कमजोर होने लगती है, ये आपको उससे भी बचाता है। बेल का जूस आपकी आंखों को भी हेल्दी रखता है। तो हमने इतने सारे फायदे देखे, अब हम देख लें कि बेल के जूस को कब लें। हमने बात की कि जो बेल होता है, आप जानते हैं ऊपर से बाहर एकदम ये हार्ड होता है, कठोर होता है, तो आप इसको अच्छी तरह से काट लें और काटने के बाद में जब इसके अंदर से आप चम्मच से इसकी जो गिरी है, आप कहते हैं जो गुद्दा है, उसको अच्छी तरह से निकाल लें। उसके बाद में इसको निकालने के बाद के अंदर जितने भी बीज हैं उनको अच्छी तरह से निकाल लें, क्योंकि इसके बीज काफ़ी कड़वे होते हैं। और ध्यान रखें अंदर कोई भी बीज नहीं रहे, वरना आपको इसका टेस्ट है वो थोड़ा सा कड़वा लग सकता है। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप इसमें स्वाद के लिए थोड़ा सा चीनी मिला सकते हैं, अदरवाइज ये वैसे ही खाने में स्वादिष्ट होता है। और उसके बाद के अंदर आप इसमें पानी मिलाएं और अच्छी तरह से अपने हाथों से आप इसको अच्छी तरह से मैश कर लें। उसके बाद आप छलनी से इसको छानें, जिस तरह से आप चाय वगैरह छानते हैं, और छान के और इस जूस को आप पी सकते हैं। और इसको पीने का जो सबसे अच्छा तरीका होता है वो सुबह भूखे पेट अगर आप इसको लेते हैं तो आपका इससे मैक्सिमम आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, अब हम बात करें वो कौन-कौन से लोग हैं जिनको Bel Juice नहीं लेना चाहिए या लेते समय थोड़ी सावधानी बरतनी चाहिए। हमने बात की कि जो बेल का जूस है इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है, इसलिए आपको ये गर्मी में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो इससे ये पता चलता है कि वो लोग जिनको सर्दी रहती है, जिनको बार-बार जुकाम रहता है, जिनको बहुत ज़्यादा नज़ला या साइनस की प्रॉब्लम है, जिनको हर समय अस्थमा या खांसी बनी रहती है, तो ऐसे लोगों को Bel Juice नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी है और ठंडी तासीर होने के कारण आपकी प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है। इसी तरह से वो लोग जिनको डायरिया की दिक्कत है, हर समय लूज मोशन होता रहता है, जिनको हर समय दस्त बनी रहती है, ऐसे लोगों को बेल का जूस नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आपकी जीआई मोटिलिटी बढ़ाता है, इसके अंदर लैक्सेटिव प्रॉपर्टीज है। तो अगर आपको पहले से दस्त की शिकायत हो रही है, बहुत ज़्यादा आपको हर समय लूज मोशन होता है, तो आप बेल का जूस नहीं लें। ये आपकी पेट से संबंधित बीमारी में बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। जैसे हमने बात की, आपकी एसिडिटी में मदद करता है, आंतों की सूजन कम करता है, आपका गैस ब्लोटिंग कम करता है। लेकिन ऐसे लोग जिनको डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा कोई बीमारी ऐसी प्रॉब्लम चल रही है, तो वो बेल के जूस को लिमिटेड क्वांटिटी के अंदर ले, क्योंकि वरना उनकी जीआई मोटिलिटी बढ़ सकती है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं कि बेल के जूस के इतने सारे फायदे जानने के बाद इसको किस तरह से बनाया जाना चाहिए और किस तरह इसको लेना चाहिए और किन किन लोगों को इसको नहीं लेना चाहिए, इतने सारे फायदे जानने के बाद आप बेल के जूस का जरूर फायदा उठाएंगे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको फ़ायदा मिल सके। Thank you.